दोस्तों, आजकल हम तरह तरह के फ़ोन यूज़ करते हैं, उसके बाद तरह तरह के charging, quick charging, fast charging, adaptive fast charging, dash charging, turbo charging, rapid charging, etcetera etcetera. हम हमेशा डाउट में रहते हैं कि कौन सा चार्जर यूज करें। आज मैं इस बारे में आपसे बात करने वाला हूं। नमस्कार दोस्तों, मैं कृष्णा आपको टेक्निकल फ्रेंड में स्वागत करता हूं। दोस्तों, आप हमेशा अपने मोबाइल को चार्ज करते वक्त चार्जर की ध्यान रखते होंगे कि अगर मेरा फ़ोन फास्ट चार्जर सपोर्ट करता है तो मैं फास्ट चार्जर यूज करूंगा, जिससे मुझे अच्छी चार्जिंग स्पीड मिलने वाली है। आपको ये भी मालूम होगा कि ओरिजिनल चार्जर ही यूज करना है, डुप्लीकेट से आपकी फ़ोन ख़राब हो सकती है, तो ये सब बात आपके लिए कॉमन है। तो दोस्तों, आपको अपनी ओरिजिनल चार्जर ही यूज करना होगा जो आपके फ़ोन के साथ आया है। अगर आपके फ़ोन के साथ फास्ट चार्जर नहीं आया है और फिर भी आपकी फ़ोन फास्ट चार्जर सपोर्ट करता है तो आप अलग से मार्केट से एक अच्छी कंपनी का फास्ट चार्जर भी खरीद सकते हैं। लेकिन यहाँ सवाल आता है केबल्स की, उसको कोई ध्यान नहीं देता। माइक्रो यू एस बी चाहिए, मतलब माइक्रो यू एस बी की हर कोई केबल को हम यूज कर लेते हैं, कोई ये नहीं देखता कि केबल ओरिजिनल है कि नहीं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि केबल से भी बहुत बड़ा फ़र्क पड़ता है। दोस्तों, आपकी चार्जर चाहे जितनी भी अच्छी हो, ओरिजिनल हो, अगर आपकी केबल घटिया हो तो आपकी चार्जिंग स्पीड स्लो होगी। अलग अलग केबल यूज करने पे आप ये नोटिस कर सकते हैं। तो ऐसा क्यों होता है, केबल ऐसा क्या करता है? दोस्तों, यहाँ पे फिजिक्स आता है, तो यहाँ पे आता है रेजिस्टेंस। रेजिस्टेंस डिपेंड्स करता है मटेरियल की थिकनेस के ऊपर। जो सस्ती केबल है कम दाम की, वो अक्सर पतली होती है, तो इसकी रेजिस्टेंस बहुत ज़्यादा होती है। तो आपकी चार्जर जो पावर सप्लाई करता है वो पावर ठीक से फ़ोन तक नहीं पहुंचती। फॉर एग्जांपल, एक मोटा पाइप ज़्यादा पानी फ्लो करता है एक पतली पाइप के तुलना से। तो केबल जितनी मोटी होगी वो उतना करंट लेके जा पाएगा और फ़ोन को उतनी ही अच्छी करंट सप्लाई मिलेगी। दोस्तों, अगर आप यूज करते हैं वन प्लस फ़ोन जिस पे आपको डैश चार्जर मिलता है, उसकी केबल बहुत ठीक है क्योंकि उसको ज़्यादा करंट कैरी करनी होती है फोर एम्पियर तक। अगर आप डैश चार्जर के साथ नॉर्मल यू एस बी यूज करेंगे तो आपको डैश चार्जिंग नहीं मिलेगी। तो दोस्तों, यहाँ पे आपको देखनी होगी कि आपको एक अच्छी केबल यूज करनी है अच्छी चार्जर के साथ, वरना आपको बेनिफिट नहीं मिलने वाली है। दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी तो लाइक एंड शेयर कर देना, और अगर आप नए हैं मेरे चैनल पे तो सब्सक्राइब ज़रूर करना। धन्यवाद।